जय हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Indian Navy naval dockyard Mumbai apprentice online form 2022 के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी जो वीडियो में देख पा रहे हो ये हमारी ऑफिशियल साइट jobsgyan.in है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप इस लिंक को ओपन कर लेंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आपको जानने को मिलेगा कि 338 पद पर यह निकाली है और 18 से 25 साल की एज वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही यहां पर आपको आयु के आयु सीमा के अंदर छूट भी मिलेगी एंड आठवीं दसवीं आईटीआई वाले कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर आपको जानने को मिलेगा कि कौन से ट्रेड में कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, ये सभी जानकारी आपको चेक करनी है। और चेक करने के बाद में आप यहाँ पर नीचे आएंगे और अगर आप सेम जानकारी मेरे द्वारा वीडियो के माध्यम से लेना चाहते तो आप ये वीडियो वॉच करके ले सकते हैं। अब इसके बाद में अगर आपको लगता है कि आप एलिजिबल है और इंटरेस्टेड है अप्लाई करने के लिए, वैसे इसमें कोई फीस आपसे नहीं मांगी और ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अप्लाई ऑनलाइन लिंक इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पर आ जाइए और यहाँ पर आने पर आपको click here to register online यहाँ पर क्लिक करना है। अब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको आपका नाम एंटर करना है और ये नाम आपका टेंथ की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए या फिर आठवीं की मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए अगर आप आठवीं वाली पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ भरेंगे। आप यहाँ पर कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर इस प्रकार से पहले आपका जो भी ईयर है वो ईयर सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ से आपका मंथ और इसके बाद में डेट आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर इस प्रकार से आ जाएगी। ये आने के बाद में यहाँ पर आपको आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है, अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और फिर रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आपके सामने गाइज कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। आपको बोला है कि ये जो जानकारी आपको यहाँ पर दी जा रही है आपकी लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड की, क्या ये आपने नोट कर ली है? आपको इसको नोट कर लेना है या फिर यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके बाद में आप यहाँ पर यस के ऊपर क्लिक करेंगे। यस के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अब आपको होम के ऊपर क्लिक करना है और होम के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर इस तरफ लॉगिन पेज आ चुका है। आपको जो लॉगिन आईडी मिली है वो लॉगिन आईडी यहाँ पर डालनी है, जो पासवर्ड अभी आपको मिला है वो पासवर्ड यहाँ पर डालना है और लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। Now guys मैं आपको छोटी सी जानकारी अनअकैडमी के बारे में देना चाहूंगा जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और अनअकैडमी यहाँ पर आपके लिए एक बार फिर से UPSC CSC GS mega combat लेकर के आया है, जिसमें कि gamified live scholarship test रहता है। 50 क्वेश्चन आते हैं और 60 नंबर आपको उसके लिए दिए जाते हैं। यहाँ पर आप अपनी नॉलेज तो इंक्रीज करते ही हो, साथ ही आप यहाँ पर रिवार्ड्स भी जीतते हो। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 250 लकी पार्टिसिपेंट यहाँ पर पांच हजार रुपये के एजीवी जीतेंगे एंड यहाँ पर MacBook Air, iPad, Samsung mobile और अमेजन के गिफ्ट वाउचर भी मिलने वाले हैं जो कि एग्जाम के अंदर अच्छा करेंगे। कहां से आपका एग्जाम आने वाला है उसके बारे में यहाँ पर शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आपको दिया है। ये एग्जाम आपका चौबीस सॉरी छब्बीस जून सुबह ग्यारह बजे होने वाला है और इसको ज्वाइन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। इसको ज्वाइन करते वक्त आपको मेरे code A M Z A D का इस्तेमाल कर लेना है। आप फ्री में इसको इनरोल कर पाएंगे और फ्री में यहाँ पर टेस्ट दे करके इन वाउचर्स को और इन गिफ्ट को जीत पाएंगे। इसी के साथ Unacademy T twenty daily current affairs test series भी यहाँ पर रहती है, जो कि मंडे टू फ्राइडे शाम साढ़े सात बजे होती है। इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं, आधे घंटे का समय आपको मिलता है। हिंदी एंड इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप इसको दे सकते हैं और यहाँ पर भी आप लोग आ, आपके अमेजन के ऊपर वाउचर फ्री में जीत सकते हैं। And Pathfinder current affair test series भी आपकी होती है, ये भी फ्री में है और ये एवरी संडे शाम पाँच बजे होती है। इसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आते हैं। तो तीनों को ज्वाइन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप ज्वाइन कीजिए। Now guys यहाँ पर आप लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन होने के बाद में आपको यहाँ पर बोला है एप्लीकेंट फुल नेम, आपको यहाँ पर आपका पूरा नाम एंटर करना है और ये पूरा नाम एंटर करने के बाद में आप यहाँ पर नीचे आपके जो फादर नेम है वो एंटर करेंगे। फिर यहाँ पर आपको आपकी मदर्स का नेम एंटर करना है। Then यहाँ पर दोस्तों आपको आपका आधार नंबर एंटर करना है। नेशनलिटी आपको इंडियन सेलेक्ट करनी है। जेंडर आपका जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। कास्ट कैटेगरी यहाँ से आपको आपकी सिलेक्ट कर लेनी है। आइडेंटिफिकेशन मार्क ओनली वन, यानी कि आपकी बॉडी के ऊपर वो निशान जो कि परमानेंट होना चाहिए, तो यहाँ पर आप जो भी निशान है आपकी बॉडी के ऊपर वो लिख दीजिए। क्या आप विकलांग है? अगर हाँ तो यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर आपको नो करना है। इसके बाद whether candidate currently undergoing और अंडरगोन अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, क्या आप अभी करंट में कोई अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कर रहे हो या फिर कर चुके हो? अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। Then यहाँ पर आपसे पूछा कि whether candidate ward of defence employee, क्या आप वार्ड ऑफ डिफेंस एम्प्लॉय है? अगर हाँ तो यस, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना होगा। फिर आपसे पूछा कि क्या कैंडिडेट आर्म फोर्स पर्सनल है? अगर हाँ तो यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। फिर आता है प्रेजेंट एड्रेस, तो जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो प्रेजेंट एड्रेस आपको यहाँ पर आ, फिल करना है, पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पर भर देना है। और इसके बाद यहाँ पर जो भी आपकी सिटी है वो सिटी आप मेंशन कर देंगे। स्टेट यहाँ पर आप अपनी सिलेक्ट कर लेंगे कि कौन सी स्टेट से है, उस स्टेट के अंदर आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है और अपना पिन कोड यहाँ पर आपको भर देना है। ये भरने के बाद में यहाँ पर आपसे पूछा कि क्या आपका परमानेंट एड्रेस ही प्रेजेंट एड्रेस है? अगर हाँ तो आप यस कर दीजिए, अगर नहीं तो नो कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपसे आपकी क्वालिफिकेशन पूछिए, तो आपको एलिजिबल क्वालिफिकेशन में बताना है कि आठवीं नॉन आईटीआई, टेंथ आईटीआई या फिर टेंथ प्लस नॉन आईटीआई, यानी कि आप आठवीं के माध्यम से अप्लाई कर रहे हो और आपके पास आईटीआई नहीं है, आप दसवीं के माध्यम से अप्लाई कर रहे हो और आपके पास आईटीआई है, आप दसवीं के माध्यम से अप्लाई कर रहे हो और आपके पास आईटीआई नहीं है, तो आप ये सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको जानकारी देनी है टेंथ इंस्टीट्यूट नेम, यानी कि कहाँ से आपने की थी, आपको आपके स्कूल कॉलेज का नाम यहाँ पर एंटर करना है। ये एंटर करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका पासिंग ईयर, तो आपने जो जिस भी साल में आपकी जो दसवीं है वो पास की थी वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। कितने नंबर आपको आए थे वो यहाँ पर लिखना है और कितने में से आए थे वो आपको टोटल मार्क्स के अंदर भरना है, परसेंटेज आपकी आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग ट्रेड, तो ट्रेड कौन सा है, इन्हीं दो ट्रेड पर दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पर आईटीआई पर अप्लाई करें तो आप टेंथ पास आईटीआई सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपका जो आईटीआई रिजल्ट है वो आप सिलेक्ट करेंगे कि आप पास कर चुके हो या फिर रिजल्ट का वेट कर रहे हो। अगर पास तो आप पास सेलेक्ट करके यहाँ पर आपके इंस्टीट्यूट का नाम देंगे जहाँ से आपने आईटीआई की है और पासिंग ईयर बताएंगे, कौन से ट्रेड में आपने आईटीआई किया वो सिलेक्ट करेंगे।
कितने नंबर आए थे वो यहाँ पर लिखेंगे और टोटल नंबर यहाँ पर लिख देंगे, परसेंटेज आपकी आ जाएगी। इसके बाद आप बताएंगे कि कौन से ट्रेड में आप अप्लाई कर रहे हैं। फिर है डॉक्यूमेंट अपलोड, जहाँ पर आपके जो फोटो का साइज है वो आपका 50 से 100 के बी के बीच में रखा है। तो आपको यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका फोटो है वो आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने फोटो सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आप चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है वो सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओपन कर देंगे तो आपका सिग्नेचर भी आ जाएगा। फिर यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, जैसे कि आपकी टेंथ की मार्कशीट, अगर आपने आईटीआई के माध्यम से अप्लाई किया तो आप आईटीआई की मार्कशीट अपलोड करेंगे। एससी एसटी ओबीसी है तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड कर देंगे और पैन कार्ड अगर आपके पास है तो आप अपलोड कर देंगे। इसका जो फॉर्मेट है वो आपका पीडीएफ का रखा है, ये इमेज में नहीं होगा। साइज 400 के बी से कम रहना चाहिए। फिर यहाँ पर आप सेल्फ डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करके इन सभी जानकारी को वेरीफाई करके सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर आपसे पूछा कि क्या आप श्योर है और आप इसको सबमिट करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर यस कंफर्म के ऊपर क्लिक करता हूँ। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको बोला रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली। अब यहाँ पर आपके सामने आपके फॉर्म का प्रिंट आ चुका है, तो ये आपका फॉर्म भर चुका है, आपको कुछ और इसमें करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आप प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे और अगर आपके पास प्रिंटर मौजूद है तो अभी प्रिंट कर लीजिए, नहीं तो यहाँ पर डेजिग्नेशन में आपको सेव एज पीडीएफ के रूप में इसको सेव कर लेना है और बाद में आप इसको प्रिंट करा लीजिएगा। इस प्रकार से आप लोग Indian Navy या फिर naval dockyard Mumbai apprentice online form 2022 को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।